हलो प्यारे बच्चों, आज हिंदी व्याकरण में हम पढ़ेंगे पाड़ दो आवाजें और बोलियां सबकी अपनी अलग अलग आवाज होती है और जब अपनी अपनी बोलियों में एक दूसरे की भाशा को समझते हैं जैसे कोवा काउं काउं करता है, चिडिया चीची करती है, कोयल कुहु कुहु करती है, कुता भौभौ करता है, मेंड़क तर तर बोलता है, घंट्या टिक तिक बोलता है, घंटी टंटन बोलती है, कार पीपी बोलती है, और साइकल की घंटी ट्रिंग ट्रिंग बोलती है और जब बादल गरचते हैं तो गड़-गड़ की आवाज आती है सबकी अपनी अलग-अलग भाशा और अलग-अलग बोलिया होती हैं बच्चो पशु पक्षी भी अपनी बोलियों में बात करते हैं और हम भी हम बोलकर लेकर दूसरों तक अपनी बात पहुचाते हैं सुनकर और पढ़कर उनकी बात समझते हैं इसे भाशा कहा जाता है जैसे हिंदी एक भाशा है थैंक्यू सो मच बच्चो